Hey guys, welcome my channel. Guys, इस वीडियो में आज हम एक जो ई रिक्शा होती है उसका जो चार्जर होती है, बैटरी चार्जर 48 वोल्ट का, उसको रिपेयर करना सीखेंगे। देखिए, इस तरह की चार्जर में ज़्यादातर एक तरह का जो है प्रॉब्लम दिखाई जाती है। तो इस चार्जर का जो कस्टमर है उसका जो शिकायत है वो बोल रहा है कि जैसे कि हम इसमें मेन पावर सप्लाई देते हैं तुरंत इसका जो है फ्यूज़ कट जाती है। हमने तीन चार बार फ्यूज़ उसको लगा के दिखा, फिर भी कट जाती है। फिर उसने मेरे पास ये चार्जर लेके आया। तो जैसे कि पीछे आपने देखा वो फ्यूज़, वो जैसे ही पावर सप्लाई इसमें दिया जाता है तो वो फ्यूज़ कट जाती है। तो हम आपको बता दें कि आपके पास अगर इस तरह का चार्जर आती है तो आप डायरेक्ट मेन पावर सप्लाई नहीं देंगे, इसको फास्ट जो है सीरीज लैम्प पे आप चेक करेंगे। तो किस तरह से आप चेक करेंगे, ये आप किस तरह से इसका प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे वो भी इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। चलिए सबसे पहले हम सीरीज लैम्प इसको चेक करते हैं। तो ये इसका मेन पावर सप्लाई है, यहाँ पे हमने सीरीज लैम्प पे इसको दे, दे दिया। देखिए जैसे ही हम इसमें मेन सीरीज लैम्प पे दे दिया है तो इसका जो बल्ब है वो फुल ग्लो हो रहा है। तो इसमें अगर हम रेगुलेटर को इस तरह से घुमाते हैं तो कोई यहाँ पे इस रिस्पॉन्स जो है नहीं आती है। सिर्फ घुमाने पर ये ऑफ हो जाती है, जो ऑफ का स्विच जहाँ पे आती है देखिए इस ऑफ हो जाती है बस। बाकी इसका जो बल्ब है उसमें कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आती है, यानी इसका जो बल्ब है वो फुल ग्लो हो रहा है, इसका मतलब अंदर में फुल शॉर्ट है। तो इसका जो कहाँ पे शॉर्ट है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो जब भी आपको इस तरह का बस प्रॉब्लम आए तो आप कभी भी डायरेक्ट लाइन पे बिल्कुल भी इसको टेस्टिंग मत कीजिए। फर्स्ट आप इस पर सीरीज लैम्प पे टेस्ट करके देखिए, अगर बल्ब फुल ग्लो हो रहा है इसका मतलब इसके बाद अंदर शॉर्ट है। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम इसका जो ढक्कन है उसको खोलेंगे, उसके बाद दिखाएंगे इसका शॉर्ट आप कैसे सॉल्व कर सकते हो। इसके अंदर इस तरह का जो नट होती है वो इसका खोल दे, खोलने के बाद जो है इसके अंदर आपको जो है सर्किट इसका दिखाई देगी। तो चलिए इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो देखिए कुछ इस तरह से transformer देखने में आती है, जैसे कि आप जानते हो अगर इस तरह का काम करते हो तो। तो देखिए यहाँ पे इसका जो प्रॉब्लम है ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, छोटा सा प्रॉब्लम है। तो देखिए इस transformer में जो है कुछ भी प्रॉब्लम इसे तो आपको देखने को नहीं मिलेगी इस तरह का प्रॉब्लम में। तो सीधा सा इसका जो, जो सॉल्यूशन है वो है इसके अंदर जो सर्किट है आप देख सकते हो ये वाला, यहाँ पे इसका जो रेक्टिफायर लगा हुआ है इसमें, यानी transformer का जो आउटपुट वोल्टेज है वो यहाँ से निकलती है। तो देखिए इसको सबसे पहले आपको खोलना पड़ेगा। तो पीछे यहाँ पे एक स्क्रू लगाई होती है, इसको इस तरह से आप ओपन कर सकते हो। तो यहाँ से हमने इसको खोल दिया। अब देखिए इसके जो सर्किट में जितने भी वायर लगा हुआ है तो आप चाहो तो इसको खोल सकते हो और बिना खोले भी इसको आप रिपेयर कर सकते हो। तो जैसे कि आप यहाँ पे देखिए इसके अंदर दो रेक्टिफायर लगा हुआ है। किसी किसी जो है चार्जर में चार रेक्टिफायर लगा होती है, लेकिन काम सेम है। तो यहाँ पे देखिए इस रेक्टिफायर कुछ इस तरह से नया वाला देखने में आती है और इसमें दो जो है सिंबल होती है, एक नेगेटिव एक पॉजिटिव। सबसे पहले इसको आप टेस्ट कैसे करेंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि हमने यहाँ पे बाजार पॉइंट पे इसको सेट कर दिया, अगर बाजार पॉइंट पे सेट करोगे तो बीप का एक साउंड आएगी। तो यहाँ पे देखिए हमने पॉजिटिव पे पॉजिटिव को टर्मिनल को लगा दिया और नेगेटिव पे नेगेटिव टर्मिनल हमने लगा दिया। तो यहाँ पे देखिए मीटर पे कुछ भी शो नहीं हो रहा है। ये एक नया रेक्टिफायर है तो नया वाला इस तरह का ही दिखाई देगी। ये देखिए कोई भी यहाँ पे डिजिट शो नहीं हो रहा है।
अब आप इसको हम उल्टा करके लगा के देखते हैं। तो उल्टा करके लगाने पर भी देखिए यहाँ पे कुछ नहीं दिखा रहा है और यहाँ पे भी नहीं दिखा रहा है और इस टर्मिनल पे भी कुछ नहीं दिखा रहा है। इसका मतलब ये वाला तो हमारा नया जो रेक्टिफायर है ये तो सही है। तो अगर सही वाला रेक्टिफायर होगा तो आपको इस तरह का शो करेगी, कुछ भी नहीं दिखाई देगी। और अगर ये शॉर्ट हो जाती है तो आपको दोनों टर्मिनल में जैसे ही आप यहाँ पे दोनों टर्मिनल में टच करोगे तो आपका बीप का साउंड या कुछ डिजिट दिखाई देगी अगर शॉर्ट होगी तो। तो इस तरह से आप एक एक करके उसको खोल के जो है चेक भी कर सकते हो और उसके बाद उसको रिप्लेस भी कर सकते हो। लेकिन दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे डायरेक्टली दो जो यहाँ पे आप देखते हैं रेक्टिफायर, इसको हमने चेक किया है तो इसको हम डायरेक्टली चेंज कर देंगे। यहाँ पे दो रेक्टिफायर हमने नया लेके आया है, देखिए यहाँ पे, और इन रेक्टिफायर पे कुछ डिजिट इसका नंबर लिखा हुआ रहती है। तो अलग अलग चार्जर में अलग अलग हो सकती है डिजिट। तो आप कुछ इस डिजिट का ही जो है यहाँ पे देख सकते हो डिस्प्ले पे, पॉजिटिव और नेगेटिव। तो इस इसको आपको ध्यान रखना है, दोनों का जो पॉजिटिव एक साइड होना चाहिए, दोनों का नेगेटिव एक साइड होना चाहिए जब लगाएंगे, ठीक है। और जिस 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 डिजिट पे आपका रेक्टिफायर होगी उसी डिजिट का रेक्टिफायर आप लगाने की कोशिश कीजिए जब आप चार्जर रिपेयर करेंगे। और अच्छा क्वालिटी का लेके आइए। तो दो तरह का क्वालिटी आपको मिलती है, एक लो प्राइस का और एक ज़्यादा प्राइस का होती है। तो आप जो है ज़्यादा प्राइस वाला को ही इस्तेमाल कीजिए, वो ज़्यादा दिन चलेगी। ये इसका हीट सिंक है, तो हमने इस हीट सिंक को देखिए यहाँ पे खोल लिया है। अब इस जो रेक्टिफायर है इसको भी हम खोलेंगे। तो आप चाहो तो इसको हीट दे के खोल सकते हो, लेकिन आप इसको इसे टेढ़ा करके तोड़ के भी निकाल सकते हो। यहाँ पे हमने इसको तोड़ दिया क्योंकि ये फुल्ली शॉर्ट है। तो आप क्या करेंगे, इसका जो लेग्स अंदर रह गया है उस लेग्स को हम हीट दे के जो है निकाल लेंगे। इससे क्या होगी, थोड़ा सा ही हीट में दोस्तों इसका जो लेग निकल के आ जाती है, ज़्यादा हमको मेहनत नहीं करना पड़ता। तो इस तरह से आप लेग्स निकाल सकते हो या फिर फुल्ली रेक्टिफायर को भी निकाल सकते हो। तो यहाँ पे देखिए इसका जो पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव को आपका जो सर्किट है यहाँ पे भी एक पॉजिटिव का सिंबल आपको दिखाई देगी और एक नेगेटिव का। तो पॉजिटिव को पॉजिटिव की तरफ रखना है और नेगेटिव को नेगेटिव की तरफ रखना है और इस तरह से इसको लगाना है। तो आप चाहो तो सिंगल सिंगल इस तरह से लगा सकते हो और सोल्डरिंग कर सकते हो, और नहीं तो एक साथ दोनों रेक्टिफायर को भी लगा सकते हो। देखिए ये जो रेक्टिफायर है एक्चुअली जो डायोड होती है वही का काम करता है, पॉजिटिव नेगेटिव का। तो ये डायोड ही है एक तरह का। तो आप देखिए हमने यहाँ पे सबसे पहले इसके अंदर हीट पेस्ट लगाएंगे, हीट सिंक पेस्ट इसको बोला जाता है। तो आप जो रेक्टिफायर को जिस तरफ आप हीट सिंक पे लगाएंगे उसके ऊपर में ये पेस्ट ज़रूर लगाइए। पेस्ट अगर नहीं लगाएंगे तो आपका जो रेक्टिफायर है वो तुरंत ख़राब हो जाएगी। तो ये जो हीट सिंक का पेस्ट है ना, ये आपका जो हीट सिंक प्लेट है उसके साथ अच्छे से जो है अटैच हो जाती है और उसका हीट को अच्छे से कंज्यूम कर लेती है, इसलिए हीट सिंक का ये पेस्ट लगाई जाती है। अब देखिए इस तरह इसका पॉजिटिव है, तो आप जो नेक्स्ट हम रेक्टिफायर लगाएंगे तो इसका भी पॉजिटिव एक तरफ ही रखेंगे इस तरह से, है ना। इस तरह से आप सेट करेंगे। देखिए पॉजिटिव से पॉजिटिव एक ही साइड होना चाहिए और नेगेटिव नेगेटिव एक साइड होना चाहिए।
और कुछ इस तरह से हम इसको जो है टाइट कर देंगे। आप इसको लूज बिल्कुल भी नहीं रखना, फुल टाइट करके इसको आप लगाएंगे। अगर लूज रखेंगे तो हीट सिंक लगाने की कोई मतलब ही नहीं रहेगी। तो यहाँ पे भी पॉजिटिव की तरफ हम पॉजिटिव रख के इसको लगा देते हैं। तो ये चीज़ आपको एक्चुअली ध्यान रखना पड़ेगा कि किस तरफ पॉजिटिव है और किस तरफ नेगेटिव है। पॉजिटिव नेगेटिव अगर उल्टा हो जाएगी तो जैसे आप पावर सप्लाई देंगे आपका रेक्टिफायर फिर से शॉर्ट सर्किट हो जाएगी। और इसके बाद यहाँ पे पेस्ट लगा के आप अच्छे से इसको सोल्डरिंग कर लीजिए। देखिए एक चीज़ आपको बता दूँ, छोटे मोटे सोल्डरिंग आयरन से ये सोल्डरिंग सोल्डर नहीं होगा। आपको अच्छा क्वालिटी का मतलब 65 वाट का उससे भी ज़्यादा अगर हो तो आप इसको अच्छे से सोल्डरिंग कर सकते हो। छोटे मोटे जो 25 वाट का सोल्डरिंग आयरन आती है उससे ये सोल्ड नहीं होगा। तो देखिए हमने सोल्डरिंग करके कंप्लीट कर दिया है और अब इसको हम टेस्टिंग करके आपको दिखाएंगे कि हमारा सक्सेसफुल हुआ या नहीं हुआ। तो जब भी आपको इस तरह का प्रॉब्लम आई है तो आपको मैं बता दूं, सबसे पहले तो आप रेक्टिफायर चेक कीजिए, अगर शॉर्ट का प्रॉब्लम आती है तो। तो अब आप क्या करेंगे, सबसे पहले इसको सीरीज लैंप पे टेस्ट करके आपको दिखाएंगे। पहले कैसा दिखा रहा था, अब कैसा दिखा रहा है। देखिए आप देखिए दोस्तों, हमारा चार्जर का जो फैन है वो घूमने लगा है। अगर आप बल्ब की तरफ देखेंगे तो बल्ब थोड़ा सा इसका जो फिलामेंट है वो ग्लो हो रहा है। इससे पहले क्या हो रहा था कि फुल बल्ब ग्लो हो रहा था क्योंकि वो शॉर्ट था, अब ये शॉर्ट नहीं है। और इसका देखिए इंडिकेटर भी जल रहा है, बल्ब जल रहा है, एलईडी और फैन भी घूम रहा है। तभी हमारा जो चार्जर है बिल्कुल ओके हो चुकी है, आप देख सकते हो। तो आप बल्ब की तरफ देखेंगे तो आप जैसे कि मैंने पहले बताया कि ये फिलामेंट आप अगर ठीक रहेगी तो इसका जो थोड़ा सा ही ग्लो होगी। अब इसका जो आउटपुट टर्मिनल है पॉजिटिव और नेगेटिव, हम यहाँ पे चेक करके देखेंगे इसका आउटपुट कितना वोल्टेज निकल रहा है। तो यहाँ पे पॉजिटिव पे पॉजिटिव लगा दीजिए और नेगेटिव पे नेगेटिव। देखिए 53 के आसपास इसका जो है वोल्टेज शो कर रहा है। इसका जो रेगुलेटर है वो हाई पे सेट किया गया है, इसलिए ये इतना वोल्टेज शो कर रहा है। तो इसका आउटपुट भी सही आ रहा है। तो हमारा चार्जर हो जो है वो बिल्कुल 100% सही हो चुकी है। अब इसको हम पावर सप्लाई जो मेन पे आपको देके दिखाते हैं, देखिए ये मेन पावर सप्लाई है और ये स्विच हमने दे दिया। देखिए मेन पे भी ये कोई डिस्टर्ब नहीं कर रहा है, पंखा सही चल रहा है और एलईडी भी ग्लो हो रहा है। तो दोस्तों आपने देखा इसी तरह से इस तरह का E rickshaw charger आप रिपेयर कर सकते हो। बाकी इसका अगर transformer winding आप वीडियो देखना चाहते हो तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, इसका transformer winding भी आप देख सकते हो। अगर इसका कनेक्शन वगैरह आपको जानना है, इसका डायग्राम, तो उसका भी वीडियो मैं बना दूंगा, आप कमेंट करके ज़रूर बताइए वीडियो चाहिए कि नहीं चाहिए। तो इस वीडियो को आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना। और, और भी नया नया वीडियो आपको इस चैनल में मिलते रहेगी, तो सो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिए। Thank you for watching my video दोस्तों, धन्यवाद।